इसी के साथ आज के सत्संग की शुरुआत करते हैं और आज हमारे साथ Pilot Aunty हैं, जिनको guruji प्यार से Pilot Aunty बुलाते हैं। तो Pilot Aunty को इनवाइट करते हैं, वो आए और सत्संग शेयर करें।
guruji के श्री चरणों में बार बार नमन। I wish and pray कि सबका कल्याण हो, जो ये सत्संग सुन रहे हैं और जो बाद में भी सुने, सबका, सब सृष्टि का कल्याण हो। आद गुरे नमः, जुगाद गुरे नमे, सतगुरे नमे, श्री गुरु देवाय नमे। इन प्यारे से गुरबानी के शब्द से सत्संग स्टार्ट करती हूँ मैं। सौभाग्य से आज भी वो ही घड़ी आई है when, uh, last time, uh, इसी प्लेटफॉर्म पे guruji ने हुक्म करा था, bademandir से हुक्म आया था कि Pilot Aunty सत्संग सुनाइए। और, uh, हमेशा तूर अंकल को, कर्नल तूर अंकल को मैं देखती थी। मैं जब guruji कहते थे तूर उठ सत्संग सुना, तो मैं उठती थी, देखती रहती थी कि हाय guruji when me, and I was a young girl of 26, 27, और, uh, हमेशा देखती थी guruji मेरी बारी कब आएगी, मैं कब सत्संग सुनाऊंगी। तो I feel extremely blessed and extremely happy and extremely grateful to gurujimaharaj कि वो घड़ियां जब जब guruji चाहते हैं तब तब आती रहती हैं। मेरी जो जर्नी guruji के साथ 1993 में स्टार्ट हुई थी, समर ऑफ 1993, जब मैं guruji को जलंधर मंदिर में मिली थी, वहां मेरा बुलावा आया था। एंड, uh, संगत जी, I have, uh, already done that satsang, तो अगर आप, uh, सुनना चाहें तो part 1 of my satsang already उसमें how I, uh, uh, met guruji and how guruji ने मेरा कल्याण करा, guruji ने बुलाया, वो पार्ट 1 में है। I think, uh, uh, जैसे कि विक्रम अंकल ने और, uh, कुणाल अंकल ने रिक्वेस्ट करी है, they want to hear new satsangs, so मेरी कोशिश यही होएगी कि जितने भी सत्संग पूरे तो नहीं मैं कर पाऊंगी, पर मोस्टली मैं ये सत्संग कवर करने की कोशिश करूंगी। <laughs> हिंदी पंजाबी में बोलने का आदेश आया है तो बीच बीच में इंग्लिश बोल जाऊं तो माफ करना। तो मैं guruji के पास जाती थी और मुझे, मेरे को मेरी फ्रेंड्स, मेरी extended, extended family, not my own family but my extended family, और, अ, जिनके साथ मेरे को सेटलमेंट होना था, तो उन लोगों की तरफ से मेरे को बहुत ऑपोजिशन आता था guruji को लेके। बहुत उल्टी सीधी बातें, अ, सुनने को मिलती थी कि guruji ऐसे हैं, guruji, अ, तांत्रिज्म करते हैं, guruji लेडीज से पैर दबवाते हैं, पर वो अनजान जन हैं, उनको ये भी नहीं पता कि गुरु की शक्ति क्या है। मैं गुरु जी के साथ में बहुत सिक्योर फील करती थी और आज भी मतलब रोम रोम खिल उठता है जब गुरु जी के पास जाते हैं। गुरु जी देवों के देव महादेव हैं। कई लोग इनको शिव रूप में देखते हैं, कई लोग नानक रूप में देखते हैं, पर मेरे लिए मेरा गुरु ही हर रूप है। मैं गुरु जी से ऊपर किसी को नहीं मानती। आज इतना अच्छा दिन है कि double blessings as as Guru ji used to say. कल बैसाखी थी, आज फिर बैसाखी है। सो गुरु जी सारी संगत को बैसाखी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज मुस्लिम्स का भी फास्टिंग स्टार्ट हुई है, रमजान का मंथ स्टार्ट हुआ है। एंड then the Hindu धर्म के जो लोग हैं उनकी सेकंड uh, uh, क्या बोलते हैं नवरात्रि है। So it is really strange that there three religions और तीनों रिलीजन्स के डिफरेंट डिफरेंट नॉर्म्स हैं। जहाँ के सिखिज्म में खाना पीना पूरा चल रहा है और ढोल बज रहे हैं, जश्न मना रहे हैं और लोग अपनी फसलें काट रहे हैं, they are welcoming the harvesting season and the new year. और दूसरी तरफ पे हिंदू नववर्ष मनाया जा रहा है और तीसरी तरफ पे मुस्लिम्स का एक, I have a house help who is a Muslim lady, तो she keeps telling me about her religion. तो she says ये हमारे दान पुण्य का महीना है, जैसे हमारे में कहते हैं माघ दा महीना सब तो ज्यादा दान पुण्य दा महीना हुंदा है। माघ मगन कर साधुआ, माघ मगन कर साधुआ, आई धूनी कर स्नान। तो धूनी करो, पाठ पूजा करो, स्नान करो। माघ दे महीने विच ਆਪਾਂ लोग सारे जाने दान पुण्य करते हैं। तो इस कम्युनिटी की दान पुण्य का ये महीना है। एंड she says Biba ji last में हम लोग सेवियां बनाते हैं। तो मुझे सुन के बहुत अच्छा लगा और इस बात पे मेरे को रमा Pilot Aunty मेरे को याद आई। हालांकि मेरी कोशिश यही होगी कि किसी भी पुरानी संगत का मैं नाम ना लूं, क्योंकि सबकी एक एक अपनी अपनी जर्नी है। We are witness to that, but that does not mean that they don't respect, uh, and demand, um, a little, uh, what do you call, parda. तो रमा आंटी अपनी uh, सरा अब्दुल्ला आंटी को लेके आई और लाके उस दिन भी फंक्शन था। And if I remember clearly it was The year Rama aunty son was, pilot aunty son was getting married, तो वो guruji से ब्लेसिंग्स लेने आई, तो सरा अब्दुल्ला आंटी को लेके आई, तो वहां पर आके उन्होंने मत्था टेका। अभी स्टेज बाहर लगा हुआ था जहाँ guruji का, क्या बोलते हैं, शिव जी का फाउंटेन है, वहां पर स्टेज लगा था and we were all sitting there and suddenly Rama aunty आई सारा, सारा आंटी को लेके, और वो जब आई तो एकदम से guruji कहते इस्लाम अलैकुम, and she was very shy and she didn't know how to respond because she had come to Shiv Mandir. और guruji महाशिव जो आसन पे बैठे थे सडनली कहते हैं इस्लाम अलैकुम, और वो रिएक्ट करने लगी तो guruji हंस पड़े, कहते आजा आजा वालेकुम सलाम। तो ये है guru की महिमा, उन्हें बताने की जरूरत नहीं है, उन्होंने ही जन्म दिया है, किस उसमें रिलीजन में जन्म दिया है does not matter. What matters is our Guruji, his blessings और हमारा कल्याण, क्योंकि हर धर्म के हर पक्ष के लोग guruji के पास आते हैं। मुझे तो एक बहुत अच्छा लगा कि मैं दिल्ली, दिल्ली में कहीं पर जा रही थी और एक aunty, she was wearing a sari और बहुत बड़ी बिंदी लगा रखी थी और वो कीर्तन सुन रही थी गुरबानी का। तो मैंने उसको बड़ी स्ट्रेंजली देखा, मैंने कहा ये आंटी पंजाबी तो लगती नहीं है। तो वो कीर्तन सुन रही थी और उसका फोन में कोई प्रॉब्लम हुई तो वो खड़ी खड़ी मेरे को एकदम से बोली आंटी। तो मैंने देखा, मैंने कहा है तो मेरे से बड़ी ही है, तो मेरे को इस तरह क्यों बोली? कहती ये क्या हो गया, आप हेल्प कर सकते हो? और मैंने जब उस मोबाइल को देखा, ये अभी रिसेंट तीन चार साल पुरानी बात है, जब मैंने उस मोबाइल को देखा तो I was shocked कि वो guruji के ही कीर्तन सुन रही थी। और मैंने उसको वो मोबाइल अनम्यूट करके उसको करके दिया ना, I asked her, I said aunty आप कहाँ से आए हो? And she could not talk in Hindi Punjabi, पर वो सिर्फ guruji की गुरबानी का कीर्तन सुन रही थी और वो कह रही थी मैं बंगाल से आई हूँ, I am from Bengal. And then she started talking little Bengali and I joined my hands कि आंटी माफ करना मेरे को बंगाली नहीं आती है। <laughs> तो guruji किस तरह किसको जोड़ते हैं और किसका कल्याण करते हैं वो तो वही जाने। मेरी एक बहुत ही टफ जर्नी ऑफ लाइफ रही है, बट guruji की ब्लेसिंग्स उतनी ही अनमोल और उतनी ही अपरंपार रही हैं। मेरा पल पल पे guruji ने बहुत टेस्टिंग करी है। जैसे guruji कहते थे मैं नींबू दे वांग नचोड़दा, पहला झाड़दा, फिर नींबू वांग नचोड़दा, जेह्ड़े पेड़ ते फल रह जांदे ने फिर उन्हां दा मैं कल्याण करदा। सो guruji को मैं छोड़ने वाली तो नहीं, guruji शायद मेरे को भी नहीं छोड़ेंगे। एक बड़ा प्यारा सा सत्संग मेरे को याद आता है कि एक बार guruji के चरणों में मैं बैठी थी छोटे मंदिर में, और वहां पर ये छोड़ने की बात से मैं बता रही हूँ आपको कि वहां बैठी थी और guruji को शाम को कभी कभार मंगाते थे कटोरी में कुछ खाने के लिए। हमें नहीं पता चलता था क्या मंगाया, क्या आया, क्या कर रहे हैं। बट I still remember कि चंडीगढ़ में 93 में, 93 94 में, 93 94 की बात है कि जनरल आहूजा के घर में हम लोग अंदर बैठे थे और guruji बाहर बैठे उस पे इजी चेयर पे बैठे थे और और ही वाज जस्ट रिलैक्सिंग। तो एक या दो संगत पास में बैठी होएगी और सडनली एक कटोरी में कुछ आया और मैं उस टाइम ज्यादा से ज्यादा तो 25 या छब्बीस, छब्बीस साल की होंगी मैं, तो I was a very young girl and बिल्कुल जैसे लाड करते हैं वैसे गुरु पिता परमेश्वर से मैंने भी लाड करे। तो गु-, guruji को आके वो दिया और मैंने guruji एक छोटी छोटी बाइट से उसको खाने लगे। तो जैसे हम लोग मंदिरों में, आश्रम में या गुरुद्वारों में बच्चे होते हैं कि वो खेलते खेलते ही बड़े हो जाते हैं, उसी तरह भी मेरी जर्नी रही। मैं गुरु की गोद में ही बड़ी हुई हूँ। तो मैंने एकदम guruji के पास गई और मैंने देखा कि हम लोग तो यहाँ बातें कर रहे हैं, कोई उधर को बातें कर रहा है। तब ये सत्संग वर्ड नहीं हुआ करता था। जैसे मैंने पहले सत-, पार्ट वन में बताया कि JAI GURU JI वर्ड नहीं हुआ करता था। हम लोग सिर्फ नमस्ते करते थे या हम लोग सत श्री अकाल करते थे। तो, अ, उस दिन मैंने guruji के पास जाके देखा, हम लोग बातें कर रहे थे आराम से खड़े, एंड, uh, मैंने जाके देखा guruji कुछ खा रहे हैं। तो मैंने guruji को जाके कहा, मैं कि guruji तुसी की खाई जाने हो? <laughs> तो guruji हंस पड़े, बड़ी जोर से हंसे, कहते है कमली। और guruji ने वो कटोरी लेके उसको टेढ़ा करके मेरे को दिखाया। Now this is the yummiest thing Guruji was eating. पर मैं आज आपको ये बताऊंगी नहीं, क्योंकि ये नई एक लहर चल जाएगी जिससे यही बनने शुरू हो जाएंगे घरों में। Guruji was eating a very nice thing और guruji ने मेरे को दिखाया। और क्योंकि आजकल वहम में guruji कहते हैं वहम नहीं करना, वहम नहीं करना, पर Pilot Aunty ने कह दिया तो वो ही गॉस्पेल ट्रूथ स्टार्ट हो जाएगा। So, uh, just to stop this भीड़, भेड़ चाल, I am not going to tell you के उस कटोरी में उस दिन क्या था। तो एनीवेज, तो guruji खा रहे थे और हम लोग भी हंसते खेलते रहे। हालांकि किसी को उसमें से प्रसाद, अ, हम लोगों को नहीं मिला, एक संगत बैठी थी और उन लोगों को वो प्रसाद मिला खाने को। फिर उसके बाद में अगले दिन फिर, अ, guruji, अ, गाड़ी में थे और, अ, अंदर उनके लिए लंगर बन रहा था। guruji शाम को वॉक के लिए जाते थे। चीफ सेक्रेटरी अं-, अंकल की वाइफ सबीना आंटी आती थी और उनके साथ में शाम को वॉक के लिए जाते थे guruji. तो गाड़ियां लग गई, सब कुछ हो गया और हमें बस guruji से प्यार था, guruji के चरणों से प्यार। ना कभी मांगा हमने कुछ। एक बार मैंने कोशिश जरूर करी थी और guruji ने वो भी मन ही मन मांगा था मैंने, और, अ, एक बार कोशिश जरूर करी थी bademandir में बैठ के, तो मैं बारंबार यही कहती थी guruji एक ही चीज माइंड में है। तो guruji ने मेरे को बुला के एकदम से डांटा, हालांकि मुंह से कुछ नहीं बोला था, माइंड, माइंड में ही मैं बोली जा रही थी एक ही चीज। guruji मेरे को bademandir में आसन पे बुला के कहते ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਦੁਬਾਰਾ ਦੁਬਾਰਾ, ਗੁਰੂਆਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਮੰਗੀਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜਿਸ ਤੋਂ ਮੰਗਣਾ ਪਿਆ ਹੈ ਕਮਲੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਦੁਬਾਰਾ ਦੁਬਾਰਾ। एंड I believe मी संगत जी कि उस रात में कम से कम एक चीज मेरे अंदर से हजार बार निकल गई होगी कि guruji बस यही चाहिए, guruji बस यही चाहिए। तो एनीवेज कमिंग बैक टू चंडीगढ़, तो चंडीगढ़ में वो, आ, गाड़ियां लग गई, सब कुछ हो गया और, आ, सारे ढूंढे के guruji के चरण, आ, चरण कहाँ गए, guruji के जोड़े। guruji बाहर खड़े, नंगे पैर जुराबे पहने हुए थे और खड़े सारे, सारी संगत बाहर खड़ी हुई थी, वो ten twelve of them by that time. तो सारे ढूंढे, अंदर लंगर तैयार हो रहा था और एक छोटी डब्बी में, आ, क्या बोलते हैं लंगर, just like a little snack type of thing, वो guruji के साथ जाता था। तो, आ, क्या बोलते हैं वो तैयार हो रहा था और आंटियां लगी हुई जल्दी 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 तैयारी करने में, क्योंकि लास्ट मिनट पे guruji ने कहा कि, आ, बना के लाओ थोड़ी खिचड़ी। तो, आ, वो लोग अंदर तैयार कर रहे हैं और सडनली guruji के गाड़ी का जो आगे झंडा लगता था तो वो झंडे नहीं मिल रहे थे, तो वो झंडे ढूंढने के लिए इधर उधर भागे फिर रहे थे। And then suddenly driver uncle came and he said guruji ऐ ता मिल गए। तो संगत कहंदी guruji एक ना बड़े झिझक में, तो guruji कहंदे guruji ਉਹ guruji तो ना ਤੁਹਾਡੇ ਜੋੜੇ नहीं मिल रहे हैगे, वो पता नहीं कित्थे गए। guruji बड़े जोर से हंसे, कहंदे खिचड़ी तैयार होगी कि नहीं? तो कहंदे हाँ जी guruji खिचड़ी तैयार होगी। कहंदे ऊपर जा, सेखो आंटी हैगी छत ते मेरे जूते लेके घूम रही हैगी है। वो जोड़े मेरे पास थे संगत जी, और उन-, उनको मैंने अपनी छाती से लगाया और मैंने उनको कभी अपने सर पे रख लेती थी और कभी मैं उनको सूंघती थी, इतनी खुशबू आती थी, इतनी खुशबू आती थी। तो वो अंकल ऊपर भाग के आए, छत पे आके कहते कि आंटी guruji दे जोड़े तेरे पास है कि नहीं? मैं कहा हाँ। तो कहते guruji मंगा रहे ने। तो वो अंकल लेने लगे तो मैंने नहीं दिया और मैं भाग के नीचे गई और जाके मैंने guruji के चरणों में वो जोड़े पहनाए। तो guruji ने बड़े खुश हुए, बड़े हंसे, कहंदे उत्ते लेके फिरदी सी जोड़े? मैं कहा हाँ जी guruji बड़ी अच्छी खुशबू आ रही सी। तो guruji कहंदे ऐवें कल्याण करा जांदी है। तो तो उसके बाद में कमिंग बैक टू द छोटा मंदिर, तो छोटा मंदिर में guruji की वो कटोरी जिसके अंदर विप्पी अंकल कुछ लेके आए, छोटी सी कटोरी थी। जब विप्पी अंकल लेके आए तो मेरा, एंड this is, ये जो बात मैंने आपको 93 94 की बताई, उसके बाद में मैं आपको 2004-5 की बात बता रही हूँ कि 2005 की बात मान लो। 2005 में guruji के वहां पर बैठे, guruji ने मस्टर्ड कलर का चोला पहना हुआ था और सडनली वो छोटी कटोरी में कुछ आया। तो तब तक उम्र भी बीत गई थी, हम भी बड़े हो गए थे, guru की कृपा भी बरसने लगी थी, तो एक सेंस ऑफ मैच्योरिटी भी आ गई थी। तो हिम्मत नहीं हुई guru से पूछने की कि guruji इस कटोरी में क्या है, आप क्या खा रहे हो। guruji हर चीज समझते हैं संगत जी, एक छोटा सा इशारा भी समझते हैं। अगर आप सोचोगे ना ये नहीं हुंदा, कुछ नहीं हुंदा, वो हुंदा है, क्योंकि आपा जो सांस ले रहे हैं, आपा जो कुछ कर रहे हैं, वो सारा guru दी इच्छा नाल हो रहा है। मेरे कोले, अ, सत्संग दे किन्ने मैसेजेस आए, एंड I to से कि अंकल आज नहीं मैं बिजी हूँ, अंकल फाइनेंशियल ईयर एंडिंग है मैं बिजी हूँ, करते कराते फिर एक दिन मैंने guruji को मत्था टेका, guruji जिस दिन आप चाहो करवा देना, अपने आप करवा देना, मुझे अच्छा नहीं लगता अंकलों को ना करते हुए। तो आज वो घड़ी आई है, तो बड़ी हंसी खुशी सुबह से हम एक दूसरे को फोन कर रहे हैं, इतना अच्छा लग रहा है कि guruji ने आज कृपा बसाई है, बरसाई है। तो मैं guruji की तरफ एक नजर देखी, तो guruji ने वो कटोरी टेढ़ी करी और मेरे को दिखाई। संगत जी उसके अंदर, अ, भुने हुए, अ, चने और, अ, ये चावल की फुल्लियां, साबुत चने, उस टाइप का चुटर मुटर था जो guruji वाज जस्ट निबलिंग। तो मेरे मन में एक थॉट आई कि guruji तुसी तो पहला भी प्रसाद मैनू नहीं दिता ते हुन भी मैनू प्रसाद नहीं मिलेगा, तुसी तो इकल्ले ही खाई जाने हो। मैंने देखो कैसा लालच करा कि मेरा guru सबको कभी चाय प्रसाद देते हैं, कभी अपना चखा हुआ, कभी चाय प्रसाद दे देते हैं, कभी किसी को कड़ा प्रसाद दे देते हैं, कभी डिवाइन प्रसाद निकाल के देते हैं, मेरे को तो कुछ भी नहीं मिला। मेरी एक थॉट ऐसी थी, तो मैं सर नीचे करके बैठी थी and suddenly I saw some chanas rolling down. वो मैंने एकदम से उठाए और मैंने guruji की तरफ देखा, ऐसे मुट्ठी में उठाए और मैंने guruji तीन चार चने से ऐसे नीचे आए टूटे हुए, तो मैंने उठाए और guruji की तरफ देखे, guruji ने ऐसे आंखों से इशारा करा और मैंने मुंह में डाल लिए, मत्था टेका, मुंह में डाल लिए। और फिर दोबारा मैं ऐसे नीचे सर करके बैठी और सडनली वो चावल की फुल्लियां सी आई नीचे, वो मैंने खा ली। और एकदम से एक साइड में guruji के राइट साइड में मैं बैठी थी, लेफ्ट साइड में मेनका गांधी आं-, बैठी थी, और आंटी ने मेरे को इतनी जोर से डांटा, कहते what are you doing, why you eating this, what is falling on the floor. मैं चुप, मैं तो पता ना चले मैं क्या बोलूं क्या ना बोलूं, क्योंकि she is a very loved soul, guruji बहुत प्यार करते थे उनसे। और, uh, वैसे भी एक वो लेवल पे थी कि that she demanded respect. तो मैं चुप करके कुछ नहीं बोली और guruji हंसने लगे। इतना हंसे guruji, कभी मुंह में डाल लें, कभी नीचे गिर दें, वो मैं फिर भी उठा लूं, अपने हाथ में ऐसे रख लूं। जब आंटी ने मेरे को डांटा तो मैंने एक मुट्ठी तो मुंह में डाल दी, एक ऐसे करके हाथ में छुपा ली। और गुरु संगत जी आप बिलीव करोगे, एक साबुत चना आज भी वो मेरे पास है, मेरे मंदिर में मैंने डब्बी में डाल के रखा हुआ है। तो फिर बैठे बैठे मैंने एकदम से guruji को ऐसे चोले से हाथ करने से मैं चोला छेड़ने लगी और मेरे दिमाग में वही फिर हटते नहीं है ना, हम लोग लालच करते हैं। तो मैं कहा guruji ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਚੋਲੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਰੂਪ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸਰੂਪ ਵੀ ਅਲਾਊਡ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। तो guruji ने एकदम से अपना दुपट्टा उठा के ऐसे करके ना मेरे गोदी में डाल दिया। और मैं खेलती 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 मैंने दो चार मोती और एक वो छोटी सी लटकन सी टुकड़ी सी वो ऐसे ऐसे करते करते वो खींच ली मैंने। guruji हंसने लगे, कहंदे विश्वास रखा कर गुरु च। वो टुकड़ी भी आज तक मेरे पास है, मेरे मंदिर में, मेरे गुरु की निशानी। मैनू guruji कहंदे जो तैनू मिलूगा गुरु दे दर तो ते गुरु तो मिलूगा, विश्वास रखीदा हुंदा है, मन्नी मंगीदा नहीं हुंदा। तो बहुत अच्छा टाइम पास हुआ guruji के साथ में। पर विश्वास बनने में एक सेकंड भी लगता है, विश्वास बनने में एक जर्नी भी लग जाती है। guruji पर guruji ये भी कहते थे, अब ये सत्संग सुनिए आप, कि मेरे पास एक मेरे फ्रेंड थे who was an IG in the police. तो मैंने उनको बोला, मैंने कहा कि इतने उनके पास में स्टाफ, गाड़ियां, सब कुछ। तो मैं एक्चुअली बिफोर that मैं guruji के पास जाती थी, तो मैं मेरे पास फोर्ड फिएस्टा थी, तो मैंने एक दिन रात को इतनी फॉग, इतनी फॉग, मैं guruji के पास गई और मैं guruji को बोला, मैं कहा guruji मैनू बड़ा डर लगदा, मैं ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਸ ਆਂਦੀ ਹਾਂ तो मैनू कल्ली मैं आंदी हैगी हाँ, मैनू बहुत डर लगदा है। तो guruji कहंदे डरना क्यों है? मैं कहा guruji तुहानू नहीं पता अजकल ना उस टाइम में ये रेप वेप के केसेस बहुत हो रखे थे। तो मैं guruji मैं कल्ली आनी हाँ, मेरी गड्डी भी पुरानी हैगी है, ते मैनू डर लगदा है कि इस तरह ना कोई उल्टी सीधी गल हो जाए। तो guruji कहंदे तू डरिया ना कर। मैं कहा guruji मेरे पास तो हाईवे ते भी कोई, कोई ड्राइवर नहीं हुंदा। ते guruji कहंदे तू डरिया ना कर, मैं तेरे नाल हुन्ना। तो मैं कहा ठीक है महाराज। उस दिन पता नहीं क्या हुआ मेरे से, किस तरह से चूक हो गई कि मैंने उनको बोला कि प्लीज आप मेरे को अपना ड्राइवर दे दो, इतने ड्राइवर खड़े हैं आपके पास में और इतनी गाड़ियां हैं, एक गाड़ी दे दो, मैं guruji के पास जाना है। पहले तो वही नेगेटिविटी स्टार्ट हुई, guruji ऐसे हैं, guruji वैसे हैं। मैं कि जैसे भी हैं मेरे हैं, मेरे को जाना है, बस आप दे रहे हो ड्राइवर कि नहीं दे रहे हो। तो इसे अच्छा भाई ले जाओ, तो इसने आगे जाना है, बच्चों की ट्यूशन है। मैं क्या कोई बात नहीं, मेरे को ड्रॉप कर देगा, then he can come back and pick me up. तो चलो छोटे मंदिर चले गए वहां पर एम्पायर स्टेट में, और वहां जाके उन्होंने उसने, एंड देखो कैसे कुदरत की बात है, उस ड्राइवर का नाम भी निर्मल। तो वो मेरे को कहता है कि मैडम जी मैं किन्ने बजे ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈਣ ਆਵਾਂ। मोस्टली होता था कि guruji के पास जब जाते थे, गुरु हम जाते अपनी उससे थे, बुलावा तो guruji का था, पर वहां जाके जब बैठते थे तीन चार घंटे के बाद में ही आज्ञा मिलती थी। तो उस दिन जाके मत्था टेका, वहां अंदर गई मैं और मैंने उसको बोला, मैं कि निर्मल तुसी ना तीन चार घंटे बाद आना है, बच्चों नूं घरे छੱਡ के फिर तुसी आना मैनू लैन वास्ते। कहंदा ठीक है मैडम जी। मैं जैसे गई मंदिर के अंदर पहुंची, पहुंच के मैंने guruji को मत्था टेका। guruji कहंदे लंगर खाओ जाओ। मैं वहीं बैठ गई। मैंने कहा एक ही गल बनी guruji. guruji फिर मैनू कहंदे लंगर खाओ जाओ। एंड मैंने एकदम से guruji को कहा मैं नहीं जाना, और करके मैंने मत्था टेका और उठ के मैं बाहर आ गई। उसके बाद में सडनली लंगर लग गया, guruji ने कुछ नहीं कहा मेरे को, लंगर लग गया। वहां पर इधर उधर हम लोग एक दूसरे से बातें करते रहे और जब लंगर खा लिया, मैं हाथ धोने के बहाने में बाहर निकली, सामने वाले प्लॉट में गए, वहां पर टॉयलेट में चले गई, वहां जल प्रसाद मिल रहा था, वहां पर खड़ी होके एक अंकल जान पहचान के मिल गए, आंटी मिल गई, उनसे बातें करने लगी। And suddenly lo and behold, before you could say Jack Robinson, Singla uncle was running around. तो मैं देखूं कि क्या हुआ, सेखो आंटी कित्थे है, सेखो आंटी कित्थे है। तब तक मेरा नाम Pilot Aunty नहीं पड़ा था। सेखो आंटी कित्थे है, सेखो आंटी कित्थे है। तो मैं बड़ी खुश होके कि मेरे को आज guruji ने बुलाया, वो कुछ ना कुछ अच्छा ही होगा। तो मैंने कहा मैं इत्थे हाँ जी। <laughs> मैंने भी पंगा ले लिया। तो मैंने कहा मैं इत्थे हाँ जी। तो अंकल कहते उरे आ तैनू guruji बुला रहे ने। मैं कहा ठीक है। तो मैं क्या, मैं गई अंदर भाग के, बड़ी खुश खुश के guruji ने बुलाया मेरे को। जब मैं अंदर गई जाके मत्था टेका तो guruji कहंदे लंगर खा लिया? मैं कहा हाँ जी guruji. कहंदे आगे आए फिर जाओ। मैं तो आई फ्रोज कि ये क्या बात बनी। मैं guruji की तरफ देखती रही। guruji मैनू कहंदे in pure English, I still remember, Guruji says don't take God for granted.
जाओ, ਤੁਹਾਨੂੰ आज्ञा है। मैं चुपचाप वहां से उठी। अब मैंने तो ड्राइवर को चार घंटे का टाइम दे रखा। And this is a very strong message I am giving everybody today, sangat ji, that never take, guruji है ना, guruji है ना, this is what is going on in the bademandir. Guruji हैं, पर guruji ने मुझे कहा don't take God for granted. ਰੱਬ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਸਿੱਖੋ, ਜੋ ਹੁਕਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇ ਉਹਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਸਿੱਖੋ। ਜੇ ਕਲਿਆਣ ਕਰਾਣਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਵੱਡੇ ਮੰਦਿਰ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸੇਵਾ ਲਗਾਈ ਗਈ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕਰਨੀ ਸਿੱਖੋ, ਤਦ ਕਲਿਆਣ ਹੋਏਗਾ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਫਲਾਨਾ ਅੰਕਲ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਧਮਕਾਨਾ ਅੰਕਲ ਮੇਰਾ ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਨੋ, ਆਪਾਂ ਵੱਡੇ ਮੰਦਿਰ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਸ਼ਿਵਾਲਿਆ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, guru ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੋ ਇੱਕ ਆਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ, ਇੱਕ, ਇੱਕ ਮਰਿਆਦਾ ਵਿੱਚ ਰਹੋ, ਤਦ ਕਲਿਆਣ ਹੋਏਗਾ। तो मैं उठी, उठ के मैं बाहर बैठ गई। बाहर आके मैं बैठी तो आहिस्ता आहिस्ता संगत ही बहुत कम होती थी, तो आहिस्ता आहिस्ता घंटे में एक आहिस्ता आहिस्ता कम होती गई। वो guruji वहां से अपने आसन से उठे, आकर कैबिनेट पे बैठ गए। और जब मैंने, मेरे को बड़ी तसल्ली हुई कि यहाँ से तो guruji मेरे को दिखेंगे, तो वहां भी guruji ने अर्जुन अंकल को बुलाया और कहा कि दरवाजा बंद कर दे। मेरा तो वो दर्शन भी बंद हो गए। मैं बाहर अंधेरे में अकेली बैठी और मैं बैठी रही, बैठी रही, बैठी रही, दो घंटे, तीन घंटे। और उसके बाद में आठ दस बंदे अंदर होंगे, चलो पंद्रह होंगे। तो सिंगला अंकल वो दे रहे थे लॉकेट का, ये की रिंग का प्रसाद। तो मैंने उनको कहा, मैंने कहा अंकल मैनू भी दे दो। कहते आंटी तैनू तो अलाउड नहीं है, guruji ने मना किया ना तैनू। मैं कहा अंकल मम्मी वास्ते दे दो। ते तो अंकल ने नहीं, अंकल को नहीं पता था तब, तो अंकल ने कहा कि नहीं तैनू नहीं देना। मैं कहा अंकल दे दो प्लीज, एक दे दो, मम्मी वास्ते दे दो। तो अंकल ने मेरे को मना कर दिया। मैं चुप करके फिर बैठ गई। पता नहीं कैसे guruji को दया आई, अंकल को तरस आया, तो आके अंकल ने एक मेरे को दे दिया बैठी बैठाई को, कहते ले उदास ना हो। तो मैं ले लिया, तो मैं उसको देखती रही, कभी हाथ खोल लूं guruji को देख लूं, मत्था टेक लूं, फिर बैठी रही, बैठी रही, कोई भी ना बाहर, सिंगला अंकल भी अंदर चले गए। थोड़ी देर के बाद guruji किचन के साइड से बाहर आए और मैं चुपचाप बैठी वहां पर। किचन की साइड से guruji बाहर आए, आके उन्होंने मेरे बिल्कुल मेरे पास आके, मुझे पता भी नहीं चला ਕਦੋਂ आ गए guruji. आके मैनू कहंदे तेरे कोले की है? वो मैं एकदम खड़ी हुई, मैं कहा आई वाज सो हैप्पी guruji आ गए। तो कहते तेरे कोल की है? मैं कहा तुसी हैं guruji. guruji ने एकदम झपट्टा मारा उसको, कहते तैनू किन्नी बारी मना किया, तैनू समझ नहीं आंदी। तो वो जो स्वरूप था छोटा जो की चेन वाला था वो guruji ने ले लिया और guruji गाड़ी में बैठे और रश्मि आंटी थी साथ में। तो guruji उस दिन I think he went for a long walk to the bademandir। bademandir मैं बहुत जाती थी, जाते जब bademandir बन रहा था तब भी मैं बहुत जाती थी। सुन्ना रास्ता होता था, रघुबीर अंकल मिलते थे वहां पर, लेबर होती थी, अंदर सारा घूमते थे, कितना मतलब कि दूर से जंगल ही जंगल दिखते थे, कोई इतनी आबादी नहीं थी, कुछ नहीं था। guruji को आके मिलते थे और guruji को कहते थे कि guruji कहते तू कित्थों आई है? मैं guruji तुसी मैनू किहा सी ना मंदिर देख के आ, तो मैं मंदिर देख के आई हाँ। कहंदे अच्छा की की देख के आई मैनू दस। फिर मैंने बताना guruji को, तो guruji बड़े खुश हुंदे सी, कहंदे देखिया तेरे guru दा मंदिर बन रहा है। मैं कहा हाँ guruji मैनू बहुत अच्छा लग गया। तो एक शिवरात्रि पे, ये भी दो हजार, अ, दो हजार, अ, you can say about, uh, four की बात होएगी, तो हाँ जी 2004 की बात है। तो guruji के शिवरात्रि के बाद में bademandir में एकदम से सफाइयां सफाइयां सारी होती थी। तो सफाइयां जब हो चुकी थी तो उसके बाद में संगत को आज्ञा मिली, चलो चलो शो खत्म हो गया, चलो अपने अपने घर चलो। तो हमारा मन नहीं करता था क्योंकि शाम उसके बाद में लिटिल वैरायटी प्रोग्राम या guruji के पर्सनल हमने ब्लेसिंग्स लेनी या guruji से पर्सनल मीट करना या बात करनी, फिर मिल जाता था हमें, guruji की कृपा से मौका मिल जाता था। बेशक guruji को मत्था ही टेक लेते थे पर guruji को टच करने का मौका मिल जाता था। तो हम लोग इधर उधर घूमते रहे, इधर कोई इधर, और सेवादारों को कभी मनाही, मनाही नहीं होती थी, रात को सफाई करके ही हम लोग वहां से निकलते थे। तो सुधा चौधरी आंटी मेरे को वहां मिली और सुधा आंटी ने मेरे को कहा कि मैं क्या, मैं कभी इधर घूमूं कभी इधर घूमूं। सुधा देखो जैसे guruji ने चाहा, guruji कहंदे ना ये पुरानियां सोल्स दा मेल भी मैं कराना, आप विछोड़िया आप मिलाया, आप ही विछोड़ा पांदे ने आप ही मिला, मिल-, मिलाउंदे ने। तो उस दिन guruji ने सुधा आंटी को एक मीडियम बनाया। तो सुधा आंटी वहां झाड़ू पड़े थे, सुधा आंटी कहते झाड़ू चक ला झाड़ू। हमने झाड़ू उठा लिया, सिंगला अंकल इधर उधर घूम रहे थे कि चलो जी आ गया है, चलो जी आ गया, और हम लोग झाड़ू मार रहे पीछे लंगर एरिया में जहां पर लंगर, अ, डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो अंकल ने हमें कुछ नहीं कहा, और जब अंकल नजर से गए तो अन-, हम आंटी और मैं अंदर भागे दरबार में। आंटी कहती आजा आजा, असी दोनों जाने, it was so such a naughty moment कि हम दोनों अंदर गए और जाके दरबार में बैठ गए। वैरायटी प्रोग्राम हुआ एंड, uh, डांस वगैरह करा रिंकू अंकल ने, and it was very nice. तो उसके बाद में guruji उठे एंड उठ के guruji जहाँ जहाँ दरबार में जिस साइड से हम guruji के कमरे को जाते हैं वहीं पर दरवाजे के पास एक पिलो लगा के guruji नीचे बैठ गए। जब नीचे बैठ गए तो लाइन लग गई, तो लाइन लगी और वहां पर, अ, सब guruji को मत्था टेकने लगे, तो हम भी लाइन में लग लिए और, अ, हमें भी कृपा चाहिए थी तो हम भी लाइन में लग लिए। तो वहां पर जाके जब guruji के पास, और, अ, संगत जी एक between this I have to tell you कि guruji के, म, अ, वहां पर मेरे को बहुत संगत को मैं देखती थी, guruji फोन करते थे, बड़ी संगत आपको सत्संग भी सुनाएगी, guruji दा फोन आया, guruji दा फोन आया। तो मेरे को भी होता था कि guruji तुसी मैनू नहीं प्यार करदे, मैनू क्यों नहीं फोन करदे। हालांकि इस I was not, I was very down to earth person, मैं क्या कर सकती थी, मैं तो एक नाचीज हूँ, मैं क्या कर सकती हूँ। पर मेरे को यही होता था कि चलो प्यार से ही सही guruji मेरे को भी फोन कर लो। तो मेरे पास जो भी फोन आता था मैं तुरंत उसको वापस फोन करती थी। उस जमाने में छह छह सात सात हजार का बिल आता था मेरा, क्योंकि हर मिस्ड कॉल को मैं फोन करती थी। प्रमोटर हो कुछ हो, फिर उसको कहती थी अरे बे तुमने क्यों मेरे को टाइम डिस्टर्ब करा। और मेरे छह छह सात सात हजार के फोन आ, के बिल आते थे। मैं बस ये था कि मैं मेरे guruji मेरे को फोन कर रहे हैं और मैं कहीं फोन कभी बाथरूम में हो या किचन में हो या कहीं पर हो तो मैं वो फोन मिस ना कर लूं। तो, अम, एक दिन, अ, विद हिज ग्रेस guruji का फोन आया, बहुत अच्छा लगा और मैं इतनी जोर से चिल्लाई, इतनी जोर से चिल्लाई। तो guruji ने मैनू क्या कहंदे आ जा हुण। तो मैं क्या, मैं guruji बस हुणी आई, कहंदे हौली आई। और मैं वहां छोटे मंदिर पहुंची, मेरे को इतना अच्छा लगा कि मेरे guruji ने मेरे को फोन करा और मैं जाके इतनी प्यार भरी जप्फी पाई guruji को, थैंक यू guruji. और फिर I remember from my phone guruji, uh, called, uh, the queen, ये जो जयपुर वाली रानी जी हैं, इनको guruji ने फोन करा मेरे फोन से। सो दैट वाज डबल ब्लेसिंग। पर हमेशा guruji मेरे को कहते थे कि मैं क्या guruji तुसी मैनू फोन नहीं करदे, तो guruji कहंदे अच्छा मेरे कोल तो तेरा नंबर नहीं हैगा। तो मैं बेवकूफों की तरह एक कागज पे नंबर लिखती थी, guruji को दे आती थी, guruji अपनी जेब में डाल लेते थे। फिर मैं guruji कहंदे, मैं guruji तुसी मैनू फोन नहीं किया ड्यूरिंग दिस जर्नी। तो guruji ने मैनू कहंदा अच्छा तेरा तो नंबर मेरे कोल नहीं हैगा। देखो कि कैसे guruji ने स्टेप बाय स्टेप मेरे को अपने इस विश्वास में डाला। तो फिर मैंने कहते जा फलाने अंकल तो लेके आ। मैं जोशी अंकल के पास गई, उन्होंने कागज दिया, फिर मैंने उस पर लिखा, फिर मैंने नंबर guruji को दिया, guruji ने जेब में डाल लिया। फिर अगली मीटिंग पे मिली मैं, guruji तुसी मैनू फोन नहीं किया। ओहो कहंदे मैथों तो पर्ची घुम गई, जा सिंगला अंकल तो कागज लेके आ। वो मैनू घुमा दिंदे, फिर मैं सिंगला अंकल तो कागज लेके आंदी, नंबर लिख दी। और संगत जी my number is so blessed that that is the same number I have till date. मैंने अपना एयरटेल नहीं बदला। I was one of the premier members of Airtel और आज तक मैंने अपना नंबर नहीं बदला। ये नंबर guruji की ब्लेसिंग्स है। तो फिर guruji ने वो नंबर लिख के अपने कोले रख लिया। मैं guruji पर्ची संभाल लो, तुसी गेर दोगे, पर तुसी मैनू फोन जरूर करना। और मैं हर मिस्ड कॉल को वापस फोन करती, इसी आस में मेरा guru मेरे को फोन करेगा। So now coming back to this Shivratri in the bademandir, जहां सुधा चौधरी आंटी मुझे को दरबार में ले गई, तो वहां जाकर हम लोग लाइन में लगे हुए और वहां पर guruji को मैंने मत्था टेका। जब मेरी बारी आई, मत्था टेका, guruji ने मेरे को तीन लड्डू प्रसाद दिए, वो भी बेसन वाले लड्डू, नॉट बूंदी वाले। तो बेसन वाले लड्डू दिए और मेरे को कहा, नो सॉरी बिफोर दैट guruji ने मेरे को कहा कि फिर तेरा नंबर की है? और मेरे को नहीं पता guruji ने मेरे को कहाँ से शक्ति दी। मैंने guruji के दोनों हाथ पकड़े और मैंने कहा guruji हुण बस, हुण थोड़ी चलाकी फड़ी गई, मैनू पता तुसी कौन हो, तुसी अंतर्यामी हो, तुसी जानी जान हो, तुहानू सब कुछ पता है। bademandir के बड़े हॉल में मैंने guruji के साथ इस तरह करा और guruji हंसे ही हंसे, हंसे ही हंसे, कभी इधर को गिरे कभी इधर को गिरे। तो मेरे को सुधा आहूजा आंटी ने कहा कि नहीं आंटी इस तरह मत बोलो। मैं क्या क्यों ना बोलो, मैं क्या ये रब है, इन्हूं सब जानदा है, ये मेरे नाल इन्ने साल मेरे नाल इन्हां ने guruji ने इस तरह कीता। ते guruji कहंदे अच्छा चल दस दे, हुण तां नंबर दस दे। मैं संगत जी नंबर बताने लगी, guruji ने मेरा नंबर पीछे से आगे को बोल दिया, मैं आगे से पीछे को बोल रही, guruji ने आगे से पीछे को बोल दिया। मैं guruji नूं किहा, मैं guruji तुसी हटते नहीं गए, तुसी फिर मैनू कंफ्यूज करी जांदे हो। फिर guruji हस्सी जान हस्सी जान, बहुत हंसे उस दिन guruji, हंस हंस के कि देखो guru के रंग है, guru की क्या महिमा है, क्या कृपा है, वो guru ही जाने। पर guruji ने प्यार बहुत मेरे को दिया। फिर रश्मि पंकज सिंह आंटी जो है, रश्मि आंटी बैठी थी, तो guruji कहंदे इनू रश्मि नू नंबर दे अपना। फिर रश्मि आंटी ने फोन लिया, उस पे आंटी ने मेरा नंबर लिखा और guruji ने तब आदेश करा रश्मि आंटी को, एदा ध्यान रखी। और आज के दिन भी रश्मि आंटी बहुत प्यार देती हैं और पल पल कभी फोन करती हैं, ठीक हो, कहाँ हो कैप्टन, तो हमेशा मेरे को पूछती हैं। फिर guruji ने मेरे को तीन लड्डू प्रसाद दिए। तीन लड्डू प्रसाद दे के guruji ने वचन करे, कल्याण कराना है इत्थे बह के खा लै। तो मैं महाराज को मत्था टेका, मत्था टेक के मैंने एक साइड में बैठ गई और मैं खाने लगी। और जब मैं खाने लगी it was so much of बेसन कि मेरे से वो खाया नहीं गया। एंड guruji भला करें, सुधा चौधरी आंटी कहीं से उन्होंने आंख पड़ी, वो उन्हीं के थ्रू उन्होंने guruji ने कल्याण करना था कि उनकी आंख पड़ी, वो एक गिलास पानी का लेके आई और मेरे को बोला आंटी आ ले लो पानी, तुसी इस नाल अंदर नंगा लो। तो हौली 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 दरबार में बैठ के मैंने वो खाए और guruji को मत्था टेका, हाथ धो के आई, मत्था टेका। guruji कहंदे एक कल्याण करा गई। तो हुण की कल्याण किया वो मेरा maalik जाने, मैं नहीं जानती।
तो ये एक अनदर ब्यूटीफुल जर्नी है। But at the same time छोटे मंदिर में एक बार बैठे थे, बैठे बैठे सौभाग्य हुआ कि guruji ने मेरे को भी आ, रात को आ, रुकने का, बहुत बार रुकी मैं, पर वहां पर आ, मेरे को भी बैठने का मौका मिला। तो उस दिन guruji को पूछ रहे थे सारे जाने कि guruji इदां की हुंदा है, guruji ये की हुंदा है, guruji रब की हुंदा है। मैंने भी पूछा guruji को कि guruji मैं रब देखना है, तो ਰੱਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? guruji ਕਹਿੰਦੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਅੰਨ੍ਹੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। तो फिर मैंने guruji को कहा, मैं कि मैं मैंने फिर भी देखना है। तो guruji ने उस दिन पहली बार guruji ने मेरे को कहा था, तेरे मूहरे रब बैठा है, तेनू दिखदा नहीं। मैंने guruji को मत्था टेका और मैं guruji को कहा, मैं कि guruji मैं ना बहुत बेवकूफ हाँ, बहुत गलतियां करदी हाँ, तुसी दिल ते ना लेना, मैनू माफ करदे रहना। guruji हंसते रहे, रश्मि आंटी के फोन से खेलते रहे। तो वहां एक आंटी है, now privacy is going to be very important here, मैं उनका नाम नहीं लूंगी। तो आंटी ने guruji को कहा, guruji मैनू पोता दे दो। तो guruji कहंदे, guruji बोले नहीं, वो रश्मि आंटी के फोन पे कीर्तन सुन रहे थे, वही सुनते रहे और रश्मि आंटी को बोल रहे अगला गाना लगा, ये वाला कीर्तन लगा। वो guruji को ऐसे ऐसे हिला रही और कह रही guruji तुसी मेरी गल नहीं सुन रहे, आप सुनते ही नहीं हो मेरी बात, मेरी बात भी सुन लो, मेरे को ना एक पोता दे दो। तो guruji ने फिर उसकी बात नहीं सुनी। तो कह रही guruji मैं आपसे नाराज हो जाऊंगी, मेरी बात सुन लो। तो guruji कहंदे हाँ दस, तू दस। ते कहंदे guruji मैनू एक पोता दे दो। कहंदे आंटी मैं तेनू मुंडा ना दे दां? तो कहंदी हाय राम guruji मैं इतनी उम्र की हूँ तो मैं, मैं मुंडा की करूंगी, तो मेरे, मेरे को एक पोता दे दो। तो guruji बड़े इनोसेंटली ऐसे guru आंटी की तरफ देखा और उन्होंने कहा कि आंटी अपन तू कहती guruji मैं पाठ बहुत करदी हाँ, मैं पूजा बहुत करदी हाँ। कहंदे अच्छा की करदी हाँ? कहंदे guruji मैं गणेश जी नूं नलानी आ, फिर दो घंटे मंदिर विच लगानी आ, फिर उस तो बाद सफाई करके फिर दो घंटे पूजा करदी आ। ते guruji कहंदे क्यों गणेश तेरे नाल गल्लां करदा है? तो कहंदी नहीं guruji मुझे अच्छा लगता है। guruji ने एक तरफ आंटी को ना कोई स्माइल ना कुछ और, guruji ने एकदम आंटी की तरफ देखा और उन्होंने कहा कि आंटी अपना अंकल संभाल ले, वो एक और आंटी लई फिरदा है। तो she was shocked, she said really Guruji? ते guruji कहंदे तैनू, तैनू पोता तां मैं दे ही देऊंगा, पर पहला अपना घर संभाल ले। And then after that he started laughing and she was like totally shaken कि ये क्या बात कर दी guruji ने। तो जिस हाल में guruji रखें उस हाल में रहो और guru चरणों में रहो, प्यार करते रहो। एक मेरे को यहाँ पर आ, क्या बोलते हैं, कबीर जी की एक दोहा याद आ, दोहा नहीं, उन्होंने कबीर जी की गुरु ग्रंथ साहब में एक बाणी है वो याद आ रही है। कहते हैं कभी किसी का नहीं सोचो कि अरे उसको ये हुआ, हमारे ऐसे नहीं होता, ये नहीं होता, वो नहीं होता, क्यों हमारे साथ क्यों नहीं हुआ। जो आपको मिल रहा है वो आपके कर्मों के हिसाब से, उसका नाप तोल guruji जानते हैं, हम नहीं जानते हैं। मैं भी आज की डेट में बहुत इच्छाएं करती हूँ, बहुत मेरी भी I am human also, I want के guruji ऐसा होता वैसा होता तो लाइफ कैसी होती, बहुत अच्छी होती। तो मैं समझती हूँ guruji ने अपने चरणों में बुलाया, दर्शन दिए, इतना प्यार दिया, इससे अच्छी लाइफ कैसे हो सकती है। मेरे कुछ तो कर्म बहुत अच्छे होंगे कि guruji ने अपने चरणों में मुझे आसरा दिया, मुझे जगह दी। कबीर जी ने कहा है, रुखी सुखी खाई के ठंडा पानी पी, देख पराई चोपड़ी ना तरसाई जी। तो जिस हाल में गुरु रखे उस हाल में खुश रहिए। तो मैं, uncle you want me to continue और शैल आई?
जी आंटी प्लीज आप कंटिन्यू कर सकते हैं प्लीज।
अच्छा जी। um, ओके, मेरे I am just trying to think कि मैं नेक्स्ट सत्संग कौन सा सुनाऊं। Next satsang is a very powerful satsang कि जैसे guruji ने um, के छोटे मंदिर में हम लोग जाते थे, मम्मा भी जाती थी, सारे जाते थे। तो हम लोग एक दिन गए और जाके guruji के पास मत्था टेका और guruji ने मेरे को हाथ करा और अपने आसन के पीछे मेरे को बिठाया। तो मैंने मम्मी को भी कह दिया आजो आजो, मम्मी भी बैठ गई। और थोड़ी देर के बाद में guruji इधर उधर बात करें और ऐसे टेढ़ा सिर करके मेरे को देखें और देख के क्या बोलते हैं स्माइल करें और अपने सर पे ऐसे फट देने हाथ मारें और ऐसे उसके ऊपर हाथ मार, हाथ ऐसे करके पोंछ दें। पहले तो ऐसे चपेट सी मारें अपने सर के ऊपर, फिर उसको हाथ से पोंछ दें। I got a shock of my life. I saw a trishul. जैसे मैंने इतना बड़ा त्रिशूल देखा मैंने, तो क्या बोलते हैं वो ऐसे लगे जैसे इट वाज वेरी मेटेलिक, जैसे मेटल का त्रिशूल होता है, और वहां से जैसे सूरज की रोशनी आती है और वो चमक मारती है ना आंख में, और वो आप आंखें बंद करते हो, उस तरह से दिखे मेरे को। और मैं I was shocked, ऐसे ये कि मेरे को क्या दिखा। थोड़ी देर में वो गायब हो गया। guruji स्माइल करें नोटी सी, और फिर ऐसे पीछे करके मेरे को देखें और फिर अपने सर में ऐसे फट मारे और फिर ऊपर से ऐसे हाथ मार दें, फिर मेरे को त्रिशूल दिखा। मैंने मम्मी को ऐसे ऐसे करा, मैंने कहा मम्मी, कहते हाँ, मैं कहा देखो त्रिशूल, तो कहते कितने है, और मेरे को दिख रहा है बिल्कुल ऐसे लगे कि हाथ ऐसे लगाऊं तो उठा के मैं माँ को पकड़ा दूं। फिर guruji ने करा, उस रात guruji ने मेरे को सात त्रिशूल दिखाए।
और मम्मी को जब मैं दिखाऊं तो मम्मी कह कित्थे है कित्थे है, और दरबार सजा हुआ, कीर्तन चल रहा, सारा वो हो रहा, और हम दोनों माँ बेटी वो जो guruji के साथ खेल कर रही, तो मम्मी को नहीं दिखा उस रात, पर वो मेरे को सेवन त्रिशूल guruji ने इस तरह चमकते हुए दिखाए। और फिर जब ये थोड़ा सा शोर शराबा होने लगा ना between me and my mother, because मामा को दिख नहीं रहा था, तो guruji ने एकदम से मेरे को बोला, तू पीछे की कर दी बैठी हुई, उठे। तो मैं उठी और guruji कहते इत्थे बैठ मेरे मूहरे। मम्मी को पीछे बैठाई रखा एंड, uh, मैं आगे आके मेरे को बैठा दिया। तो वो दृश्य जो guruji ने मेरे को दिखाया वाज अमेजिंग। बट मेरी एक ही रिक्वेस्ट है संगत जी, आपको भी बड़े दृश्य दिखाएंगे guruji, आपके भी बड़ी कृपाएं आएंगी, तो अंदर समाना सीखो। मैंने तो एक बचपना करा के मैंने तो चलो विद guruji ग्रेस मम्मी को ही सुनाया, बट आपको जब guruji इस तरह से हो, हल्लाबाजी नहीं करो, उसको अंदर समाओ एंड it will multiply. तो 1993 का भी एक सत्संग है जब मैं guruji के पास, अ, ये एक स्पेशल रिक्वेस्ट मेरी सिस्टर वांटेड कि ये मैं सत्संग जरूर आज सुनाऊं। तो मैं guruji के पास, अ, थी तो हमने लंगर खाया, लंगर खा के हम लोग ऊपर गए। ऊपर जाके जब, अ, हम पंजाब में एक रिवाज है कि लंगर खादा, खा के सारे दोपहर नूं रेस्ट करदे हैं, लेट जांदे हैं। जो एक, एक अद्धा नौकर हुंदा है वो घर के जो बंदे होते हैं उनकी लातें लुत्ते दबाते रहते हैं। तो हम लोग इसी तरह guruji के पास बैठे थे, हंसी मजाक चल रहा था। उसके बाद में हमने उप-, लंगर खाया, लंगर खा के ऊपर चले गए। ऊपर जाके guruji नीचे धरती पर ही, नो कार्पेट नथिंग, सीधा ही ऐसे जमीन पर ही लेट गए। जब जी guruji जमीन पे लेट गए तो मैंने थोड़ी दूर पे, मतलब कि फुट फुट एंड हाफ, तो मैंने सोचा कि अब ये सारे बैठे हैं, सारे ऐसे रेस्ट करेंगे सारे जने, तो मैं भी वहां लेट गई। तो guruji हंसने लगे, कहते है कमली। तो मैं guruji नूं कहा, मैं कहा guruji लंगर खा के ना लेटण दा बड़ा मजा आंदा है। तो guruji कहंदे हाँ। तो फिर वो आंटियां guruji के पैर दबा रही, तो मैं उठ के बैठी हुई। तो मैंने कहा guruji तुसी भी ना मेरे कज़न वर्गे हैगे हो, तो उन्हां नूं भी लंगर खा के ना लत्तां घुटान दा बड़ा मन करदा है। अब मैं guruji के पास में आई आई थी, 93 में तो आई थी मैं, तो ये 93 नाइन की बात ही बता रही हूँ आपको मैं। तो guruji ने कुछ नहीं कहा, हंसने लगे। तो guruji लेटे रहे। तो सडनली guruji मेरे को कहते कि ना इत्थे आ। मैं हाँ जी guruji. उन्होंने अपने कान पे हाथ मारा, मैनू कहंदे इत्थे स्मेल कर। तो मैंने स्मेल करा, मुझे कहंदे की, की स्मैल आई? मैं कहते कुछ नहीं आई, ਕੰਨ ਚੋਂ ਕਿਹੜੀ स्मैल आंदी हुंदी है? तो <laughs> guruji हंसे, तो कभी हाथ मारे हंसे। फिर मैनू guruji कहंदे कि अंडर आर्म में, कहते इत्थे स्मेल कर। मैंने, मेरे को बड़े ही फनी लगा, मैंने कहा ये कैसी जगह पे मैं पहुंच गई, क्या कर रहे हैं guruji. फिर guruji कहंदे, तो मैं guruji मैं स्मेल कर, मैनू कोई स्मेल नहीं आई। मैं guruji से की करी आने, मैनू तो कोई स्मेल नहीं आ रही। आंटियां मेरे को कहे हंसना चुप कर, मेरी हंसी ना बंद होए, because this was a very funny kind of a situation. तो फिर guruji ने मेरे को कहा कि हाथ स्मेल कराए, फिर आंखें स्मेल कराई, फिर guruji ने मेरे पैर स्मेल कराए, फिर मेरे को इस तरह कराया तो मेरे को कुछ नहीं हुआ, सीरियसली कुछ भी स्मेल नहीं आई। फिर मैनू guruji कहंदे कि फिर guruji ने अपना नेवल भी स्मेल करवाया तो मेरे को वहां भी कुछ नहीं हुआ। Then suddenly guruji से चल तू उठ, अ, उठ के तू, अ, की कहंदे ने, नेवल नहीं, अभी नहीं, नेवल नहीं कराया। तो guruji उससे पहले guruji मैनू कहंदे जा तू बाथरूम जा, उत्थे एक मग विच साडा, अ, जा थोड़ा सुसु पिया है, वो स्मेल करके आ। एंड जब guruji ने ऐसे कहा तो मेरी जो हंसी छुटी, मैं तो हा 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 हा, तो नहीं, मैंने, मैं नहीं जाना। guruji कहंदे ज-, गुरुआं दी गल नहीं कट्टी हुंदी, जा मैनू स्मेल करके आ। मैं बड़े पीछे को कदम खींचती खींचती, मैं हौली हौली पीछे, कभी पीछे देखूं कभी हंसूं कभी करती कराती मैं वहां पहुंची। जाके मैंने थोड़ा सा लेमन से कलर का यूरिन था, बिल्कुल थोड़ा सा, मैंने उसको स्मेल करा और सीरियसली संगत जी उसमें हल्की हल्की सी ना एक, अ, बड़ी मीठी मीठी सी स्मेल थी, लाइक फ्लोरल सी, बट I thought ये मेरा मन का वहम होएगा। It was a very floral kind of a खुशबू। तो मैं वहां से आई तो मैंने guruji कहंदे हाँ तैनू की आई खुशबू? ते मैं कहा खुशबू सुसु च केह्ड़ी खुशबू आंदी हुंदी है? तो मैं बैठ गई आके। एंड, uh, उसके बाद में guruji कहंदे अच्छा, guruji लेटे हुए थे तो guruji ने फिर अपने नेवल पे मेरे को कहा, हुण ऐसे हाथ मारा, मार के guruji कहंदे इत्थे सुंघ। मैं क्या हुण इत्थे भी सुंघना है guruji? तो कहंदे हाँ तू इत्थे सुंघ। फिर मैंने वहां पर जब स्मेल करा, मेरे को ऐसे लगा संगत जी जैसे एक पूरी बैरल फुल ऑफ फूलों की खुशबू के अंदर मेरा सिर डाल दिया हो। ऐसी खुशबू आई, ऐसी खुशबू आई कि आज तक वो लफ्जों में बयान करना बहुत मुश्किल है। वो सच अ डिवाइन खुशबू। आई फ्रोज और guruji हंसे। तो मैंने कहा हे guruji ब्यूटीफुल, ये केड़ी खुशबू आई। तो मैं वहां पर ना जितने उछल कूद कर रही थी आराम से टिक के बैठ गई और मैं guruji को कहा, मैं कि guruji what a divine खुशबू। तो guruji ने फिर वहां पर आंटी बैठी थी, and if I still remember that was Dolly Glory aunty. तो तब guruji को आंटी ने कहा था इस कुड़ी नूं अज असीं दसम द्वार दे दर्शन करवाए ने। तो सौभाग्य है मेरा कि guruji ने इतनी कृपा करी और मैं चाहती हूँ कि guruji सबके ऊपर ऐसी ही कृपा बरसाते रहें, सबका कल्याण हो। और कहते हैं कि जब दुआ दिल से मांगी जाए तो आपका भी कल्याण होता है। तो मैं चाहती हूँ कि guruji सारा परिवार है। एक बार मैं guruji के bademandir गई और मैंने जाके guruji को, मुझे अब आज भी याद है गुरु पूर्णिमा थी, तो मैंने इधर उधर पूछा तो लोग मैं वो कहते कि मैं कि गुरु पूर्णिमा की हुंदा है, असी सरदार लोग हैं, सानू तो कुछ पता ही नहीं गुरु पूर्णिमा की है। पूर्णमासी आ गई, जिवें अज संगरांद हैगी है, मम्मी कहंदी कड़ाह प्रसाद कर लो, नहीं तो हेमकुंड साहब दा प्रसाद है बेटा, ये ग्रहण कर लो, तो चलो जी संगरांद हो गई। तो शिव ये गुरु पूर्णिमा की हुंदे, अस तो कदे सुनी भी नहीं सीगी। तो मीनू आंटी, मीनू शर्मा आंटी मेरे को, मैंने पूछा उसको, मैंने कहा आंटी ये भैन जी ये की हुंदी है गुरु पूर्णिमा? तो she says कि guruji दा जेह्ड़े थोड़े guru हैगे ना उन्हां दा शुक्राना करीदा हुंदा है। अब वो जैसे पत्थर पे लकीर होती है, मैंने भी उसी तरह जब guru का शुक्राना करना है तो हम guru जब साक्षात बैठा तुम जाके शुक्राना करेंगे। तो मैं गई, मैं जाई guruji को मत्था टेका, guruji कहंदे हाँ, मैं guruji thank you. तो guruji कहंदे thank you किस चीज वास्ते? तो मैं क्या guruji तुसी इन्ना प्यारा परिवार दित्ता है जो इन्ना मैनू प्यार करदा है, मैनू किस चीज दी कमी नहीं लगदी हैगी, तुसी हेड ऑफ द फैमिली हैगे हो, आ देखो ये सारे बच्चे मैनू इन्ना बहुत प्यार करदे ने। guruji कहंदे देखिया फिर जो तैनू मिलेगा guru ते guru ते दर तो मिलेगा, विश्वास बनाई रखना। तो एक मौका guruji को साक्षात शुक्राना करने का भी मिला। तो with this few words I would like to say कि guruji डंडौत बंदना अनेक बार, सरबत कला समरथ, डोलन ते राखो प्रभु नानक दे कर हाथ। guruji, guru, guruji बस यही बेनती है कि पल पल संभाल लेना और आपको तय हृदय से शुक्राना शुक्राना शुक्राना।